नमस्कार। ब्रह्मदक्षाश्विदेवेश भरद्वाज पुनर्वसु हुताशवेश चरक प्रभृतिभ्यो नमो नमः। पातंजल महाभाष्य चरक प्रतिसंस्कृतैः मनोवाक्काय दोषाणां हर्त्रेः पतये नमः। आज हम विमान स्थान का <clears throat> चौथा अध्याय त्रिविध रोग विशेष विज्ञानीय अध्याय का अध्ययन करेंगे। कल जनपदोध्वंस अध्याय के वर्णन करने के बाद अब ये त्रिविध रोग विशेष विज्ञानीय नाम का अध्याय यहाँ पे वर्णन कर रहे हैं। चतुर्थो अध्यायः अथात त्रिविध रोग विशेष विज्ञानीयम विमानम व्याख्यास्यामः इति ह स्माह भगवान आत्रेयः। टीकाकार कहते हैं कि जनपदोध्वंस अध्याय में सा, साधारण रोगों का मतलब जो सभी व्याधियों सभी व्यक्तियों में साधारण कारण से समान कारण से समान काल में उत्पन्न होने वाले व्याधियों का हमने विचार किया। अब जो साधारण है और असाधारण है ऐसे दोनों प्रकार के व्याधियों का परीक्षण कैसे करे और वो प्रमाणों से कैसे करे, इसके लिए ये विशेष वर्णन करने वाला ये विमान स्थान का अगला अध्याय अभी यहाँ पे लिखा जा रहा है। त्रिविधम खलु रोग विशेष विज्ञानम भवति तद यथा आप्तोपदेशम प्रत्यक्षम अनुमानम च इति। यहाँ पे सूत्र का पहला शब्द त्रिविधम रोग विशेष विज्ञानम ये होने से अध्याय का नाम त्रिविध रोग विशेष विज्ञानीय हुआ और यहाँ पे विषय का वर्णन चल रहा है, न कि किसी विषय का हेतु का। इसलिए इस पद को ईय प्रत्यय लग के त्रिविध रोग विशेष विज्ञानीय ऐसा ऐसा शब्द तैयार हुआ। अब त्रिविध मतलब तीन प्रकार का, रोग मतलब व्याधि, विशेष मतलब उसका साध्य साध्यत्व या उसका परीक्षण, और उसके विज्ञानीय उसका विशेष ज्ञान करने के लिए, मतलब रोगों के परीक्षण का विशेष ज्ञान जिस अध्याय में किया गया है और वो तीन प्रकार से किया गया है, उसे त्रिविध रोग विशेष विज्ञानीय कहा जाता है। तो ये तीन प्रकार के कौन से रोग विशेष रोग के विज्ञान के कारण है, तो वो है आप्तोपदेश, प्रत्यक्ष और अनुमान। यहाँ पे युक्ति अनुमान के अंतर्गत ही लिया गया है, इसलिए तीन ही। अब यहाँ पे त्रिविधम खलु कहते हैं तो तीन ही होते हैं, इसके लिए मतलब ऐसा वाक्य होता है कि तीन ही रोग के विशेष के विज्ञान के हेतु है, उसका नाम है आप्तोपदेश, अनुमान और, और आप्तोपदेश, प्रत्यक्ष और अनुमान। अब ये क्रम क्यों है? क्योंकि बिना आप्तोपदेश के प्रत्यक्ष और अनुमान करना ये गलत हो सकता है। इसलिए प्रथमतः आप्त का उपदेश होना, वो ग्रंथ से होना या फिर किसी गुरु मुख से होना, यह अत्यंत आवश्यक है। इसलिए आप्तोपदेश का प्रथम क्रमांक है। उसके बाद में जो ग्रंथों से सीखा है या जो गुरु से सीखा है उसका प्रत्यक्ष अनुभव करना, इसलिए दूसरा नंबर प्रत्यक्ष का है। और फिर तीसरा जो है अनुमान, वो प्रत्यक्ष पूर्व ही होता है। जो प्रत्यक्ष नहीं है उसका हम अनुमान नहीं कर सकते, इसलिए प्रथमतः आप्तोपदेश का उल्लेख है, फिर प्रत्यक्ष का उल्लेख है और फिर अनुमान का उल्लेख है। इसलिए इस क्रम को भी महत्व है। इसलिए आप्तोपदेश, प्रत्यक्ष और अनुमान इस क्रम से तीनों व्याधि, इस क्रम से तीन प्रकार से व्याधि के विशेष विज्ञान समझना चाहिए। अब उनकी व्याख्या करते हैं। तत्र आप्तः आप्तोपदेशो नाम आप्तवचनम, आप्तों के वचन को आप्त उपदेश कहा जाता है। अब यहाँ पे सूत्र जो सूत्रस्थान अध्याय ग्यारह में ये तीनों प्रमाणों का व्याख्या दी गई है, फिर भी ये आ, उसकी व्याख्या कर रहे हैं तो ये कोई पुनरुक्ति नहीं है, ये विषय के अधिकरण के अनुषंग से यहाँ पे फिर से बता रहे हैं। अब तक की व्याख्या सूत्रस्थान में है। रजस्तमोभ्याम निर्मुक्तः तपो ज्ञान बलेन ये येषां त्रिकालम अमलम ज्ञानम अव्यहतम सदा आप्ताशिष्टा विबुद्धास्ते तेषां वाक्यम असंशयम। रजस्तमस से निरुम, हम मरा हिंदी में या मराठी में या भारतीय भाषा में आप्त का अर्थ आ, हम आ, ये समझते हैं कि हमारे कोई रिलेटिव है, पर यहाँ पे ऐसा अर्थ नहीं है। आप्त का अर्थ है जो व्यक्ति रजतमो से परीत है, रजतमो से मुक्त है, रजस्तमोभ्याम निर्मुक्तः। कैसे? तपो ज्ञान बले नहीं, तप और ज्ञान के बल से जो व्यक्ति रजतम से मुक्त हो चुका है। आप्ता शिष्टा विबुद्धा, उसको आप्त शिष्ट और विबुद्ध कहते हैं, उसके वाक्य असंशय होते हैं। और येषां वक्ष्यति ते कस्मात् असत्यम नीरजस्तमः, वो कभी असत्य नहीं बात कर सकते, जैसे वो क्योंकि वो रजतम से परित होते हैं। ये सूत्र सूत्र स्थान में आ गया है। अब यहाँ पे बताते हैं आपता कौन है। आपता ही अवितर्क स्मृति विभागविद। वितर्क का अर्थ है संशय होना। वितर्क का मतलब ग्रंथकारों टीकाकारों ने वितर्क का अर्थ अनिश्चित ज्ञान किया है। वितर्क मतलब चक्रपाणि ने उसकी टीका की है, वितर्कम इति अनिश्चितम ज्ञानम। तो अवितर्क क्या हो गया? निश्चित ज्ञान। जिसको निश्चित ज्ञान है, ये ऐसे हो सकता है, शायद ऐसे हो सकता है, शायद ऐसा होगा, या किसी ने ऐसा कहा होगा, मेरे गुरु ने ऐसा कहा था, मुझे तो प्रत्यक्ष नहीं है, ऐसा जो कहता है वो आप्त नहीं है। हाँ, ये ऐसा है, ऐसा मैंने देखा है और ऐसा होता है, ऐसा जो कहता है वही आप्त है। इसलिए जिसका ज्ञान निश्चित है ये उसका प्रथम लक्षण है। अवितर्क, वितर्क मतलब अनिश्चित ज्ञान और अवितर्क मतलब सॉरी वितर्क मतलब अनिश्चित ज्ञान, मतलब ज्ञान निश्चित न, न, नहीं होना, उसका विपरीत अवितर्क, उसको अ उपसर्ग लगा है। जहां पे अ उपसर्ग लगता है वहां पे उसका गलत उल्टा अर्थ लिया जाता है। तो वितर्क मतलब अनिश्चित ज्ञान, तो वितर्क अवितर्क मतलब निश्चित ज्ञान। तो जिसका ज्ञान निश्चित है उसको अवितर्क कहा जाता है। स्मृति, स्मृति का अर्थ है स्मरण ज्ञान, जिसका स्मरण अत्यंत युक्त योग्य है। और वो स्मरण कैसा है, मतलब स्मरण करने के लिए नहीं है, स्मृति ज्ञान ये प्रमाण का मूल है। हमने प्रमाणों का जब हमने अध्ययन किया तब हम देखते हैं कि स्मृति ये प्रत्यक्ष प्रमाण का साधन है। जब हम पहले मोबाइल देख, देखे, मोबाइल देखा था हमने, तो हमारे लिए नई नई कोई चीज थी। तो जब हमने जब उसका हमें पहला उस पहले प्रथमता उसकी नाम संज्ञा का ज्ञान हो गया कि इसको मोबाइल कहते हैं। फिर धीरे धीरे हम उसको यूज टू हो गए और फिर एक एक उसके एप्लीकेशंस हमें पता चलने लगे। अब हम कोई भी नया मोबाइल किसी के हाथ में देखते हैं तो हमें स्मृति से झट समझ में आता है कि ये मोबाइल है। वहां फिर से प्रथम शुरुआत से ज्ञान करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो स्मृति ये प्रत्यक्ष का एक ज्ञान का साधन है, इसलिए स्मरण यह अत्यंत आवश्यक है। जिसको स्मृति भ्रंश हो चुका है, जो स्मृति नाश हो चुका है, वो कभी भी किसी को उपदेश नहीं दे सकता, वो आप्त नहीं हो सकता। तीसरा नाम है विभाग। विभाग का अर्थ है एकदेश, मतलब जिसका ज्ञान ये एकदेश से होता है। एकदेश से ज्ञान होने के लिए एकदेश का मतलब सत और असत दोनों का ज्ञान उसको होता है। सत का भी ज्ञान होता है और असत का भी ज्ञान होता है, ये उसका विभाग है। इसका मतलब क्या है कि जो किसी भी विषय का स्मरण पूर्वक सत असत स्वरूप से निश्चित ज्ञान करा देता है उसको आप्त कहा जाता है। अगला लक्षण उसका है निष्प्रीति उपताप दर्शिनः। उसके मन में किसी विशेष घटक के लिए या किसी विशेष व्यक्ति के लिए प्रीति भी नहीं है और उपताप मतलब द्वेष भी नहीं है। क्या होता है अगर समझो एक बीस तीस स्टूडेंट्स है किसी गुरु के पास और उसमें से अगर किसी एक ही स्टूडेंट पर विशेष लोभ है तो उसको ही पूरा ज्ञान दिया जाता है। जैसे महाभारत में द्रोणाचार्य अपने पुत्र अश्वत्थामा को विशेष ज्ञान देते थे। ये जब अर्जुन को पता चला तब उसने उनको रिक्वेस्ट की कि आप मुझे भी वो ज्ञान दीजिए, मैं उस आपकी पूरी सेवा करूंगा। तो इस प्रकार से फिर वो भी उनका चहेता हो गया। पर किसी भी गुरु के लिए ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारे पास जो सीखने के लिए आया है उसे सबू को, सभी को उनके अनुसार सभी ज्ञान बिना किसी अपेक्षा से बांट देना चाहिए। इसलिए प्रीति और उप और द्वेष, जिसके प्रति द्वेष है मन में उसको कोई गुरु सिखाएगा ही नहीं, कोई आप तो उसको उपदेश देगा ही नहीं, और जिसके पास जिसके लिए प्रीति है उसको सब सब प्रकार का उपदेश देगा। तो ये आप्त के लक्षण नहीं है, ये लौकिक व्यक्ति के लक्षण है। व्यवहार में मतलब हमारे लक्षण है, हम किसी को ऊपर प्रीति होती है और किसी से हमारा द्वेष होता है, पर आप्त व्यक्ति ऐसा नहीं होता। उसके लिए सभी मनुष्य, सभी घटक ये समान स्थिति में होते हैं, ये उसका लक्षण है।
तेषाम एवं गुण योगात यद वचनम तत्प्रमाणम, ऐसे गुणों से युक्त जो व्यक्ति है उसका जो भी कोई वचन होगा वो प्रमाण होगा। ऐसे व्यक्ति आज के जमाने में बहुत कम हो चुके हैं जो रज रजतम से मुक्त है, जो कोई तप और बल के ज्ञान से युक्त है, जिनका ज्ञान निश्चित है, जो स्मृति युक्त है, जो विभाग युक्त है और जो रजतम से परित है और उसके कारण प्रीति और उपताप से रहित है, ऐसे व्यक्ति आज बहुत कम है। इसलिए ऐसे वाक्य जो, ऐसा जो व्यक्ति अगर कभी जिंदगी में मिला तो उसका जो वाक्य होता है वो प्रमाण होता है। आगे कहते हैं अप्रमाण वाक्य किसका है, तो किसका वाक्य प्रमाण नहीं है, तो वो है, पहला है मत्त, मतलब जिसने मद्यपान किया है उसका वाक्य प्रमाण नहीं है। उन्मत्त मतलब जिसको उन्माद व्याधि हुआ है, किसी प्रकार का व्याधि उसको हो चुका है, उन्माद हो चुका है, उसका वाक्य निश्चित प्रमाण नहीं है। आगे है मूर्ख, जो मूर्ख व्यक्ति है, मतलब जिसको ज्ञान ही नहीं है किसी प्रकार का, जिसने कोई ज्ञान ग्रहण ही नहीं किया है, वो बिना किसी ज्ञान ग्रहण के किसी भी चीज पर अगर वो बात करता है तो उसका वाक्य अप्रमाण होता है। रक्त, रक्त शब्द का अर्थ है आसक्त होना। विरक्त सब सभी को पता है। विरक्त मतलब क्या है? जिसने सभी आसक्ति छोड़ दी है वो विरक्त है। अब विरक्त का ऑपोजिट है रक्त, मतलब जो सभी चीजों में आसक्त है उसके वाक्य मोह, प्रीति और उपताप से युक्त होते हैं, इसलिए वो अप्रमाण होता है। और ऐसे व्यक्ति के दुष्ट अदुष्ट वचन, ऐसे व्यक्ति ने जो कोई दुष्ट मतलब विकृत या अदुष्ट मतलब अच्छा भी कहा फिर भी वो क्या है? अप्रमाण है। इसको एक पाठभेद है यहाँ पे, दुष्ट अदुष्ट को पाठभेद है, गंगाधर ने पाठभेद लिया है दृष्ट अदृष्ट, मतलब जो उसको लिए उसको जो दृष्ट है दिखाई देता है और उसके जो अदृष्ट है, ऐसे दोनों जो वचन है वो भी वह वचन उसने कहे फिर भी वो अप्रमाण है। ऐसे मत्त, उन्मत्त, मूर्ख और रक्त मतलब आसक्त, ऐसे व्यक्ति के अच्छे या बुरे दोनों प्रकार के वचन ये प्रमाण नहीं होते, ये अप्रमाण वाक्य होता है। अब आगे कहते हैं प्रत्यक्षम तु खलु तद यत् स्वयं इंद्रियैः मनसा च उपलभ्यते। प्रत्यक्ष क्या है? तद यत् जो है वो स्वयं मतलब जिंदा व्यक्ति नहीं। स्वयं शब्द किस लिए आया है यहाँ पे? मृत व्यक्ति को प्रत्यक्ष का ज्ञान नहीं होता है, इसलिए खुद उसने खुद उस व्यक्ति ने स्वयं इंद्रिय ही अपने इंद्रियों से मनसा और मनोस मन से जिसका ग्रहण किया किया है उसको प्रत्यक्ष कहते हैं। प्रत्यक्ष की व्याख्या आप सबको पता है, आत्मेन्द्रिय मनो अर्थानाम सन्निकर्षाद्यत् प्रवर्तते प्रत्यक्षम सा निरुच्यते। आत्मा, इंद्रिय, मन, आत्मेन्द्रिय, मनो और अर्थ, इनका संयोग से जो ग्रहण होता है, इनके सन्निकर्ष से जो ग्रहण होता है उसको प्रत्यक्ष कहा जाता है। प्रति अक्ष, अक्ष मतलब इंद्रिय, प्रति मतलब इंद्रियों के तरह, इंद्रियों के द्वारा, इंद्रियों के द्वारा जिसका ज्ञान होता है उसको प्रत्यक्ष कहा जाता है। इसके बाद मतलब डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन, डायरेक्ट कांटेक्ट से जो ज्ञान होता है उसको प्रत्यक्ष कहते हैं। यहां पे दो प्रकार का प्रत्यक्ष दिया है, इंद्रिय प्रत्यक्ष और मन प्रत्यक्ष। सुखादि जो भाव है वो आत्म प्रत्यक्ष है, इसलिए मन शब्द से यहाँ पे आत्म प्रत्यक्ष भी लेना चाहिए। यहाँ पे मनसा उपलब्ध उपलब्ध ऐसा पा, ऐसा पाठ है, और गंगाधर और योगेंद्रनाथ सेन ने वहां पे आत्मना अपि अप, अपि उपलब्धते, आत्मना का भी वहां पे भाव लेना चाहिए। आगे है अनुमानम खलु तर्को युक्ति अपेक्षा। युक्ति के अपेक्षा से जो तर्क किया जाता है उसको अनुमान कहा जाता है। युक्ति की अपेक्षा से, युक्ति मतलब योजना, किसी भी घटक घटकों की योजना करना और वो शास्त्र शुद्ध पद्धति से करना, उसको युक्ति कहा जाता है। ये एक प्रमाण है। ऐसे युक्ति के द्वारा जो तर्क किया जाता है उसको अनुमान कहा जाता है। युक्ति के, फिर से मैं कहता हूं, युक्ति के द्वारा जो तर्क किया जाता है और वो तर्क प्रत्यक्ष पूर्व होता है उसी को अनुमान कहा जाता है। आगे टीकाकार ने यहां पे एक अच्छी टीका की है प्रत्यक्ष की व्याख्या में। स्वयं इंद्रियै मनसा च इति अनेन यद आत्मना इंद्रियैः चक्षुरादिभिः अव्यवधानेन गृह्यते रूपादि तत् प्रत्यक्षम इति बाह्य प्रत्यक्षम गृह्णाति। जो अपने चक्षुरादि इंद्रियों से किसी भी प्रकार की विकृति से रहित इस प्रकार से जो रूपादि ज्ञान ग्रहण किया जाता है उसको बाह्य प्रत्यक्ष कहते हैं। और मनसा च इति अनेन मनसा अव्यवधानेन यद उपलभ्यते सुखादि तच्च मानसम प्रत्यक्षम गृह्णाति। और अव्यवधान रूप स्वरूप मतलब अविकृत स्वरूप से मन के द्वारा जो सुखादि घटकों का ज्ञान होता है उसको मानस प्रत्यक्ष कहा जाता है। मतलब बाह्य प्रत्यक्ष और मानस प्रत्यक्ष इस प्रकार का यहाँ पे वर्णन किया है। तर्क का व्याख्या की है, तर्कम इति अप्रत्यक्षम ज्ञानम। वो प्रत्यक्ष पूर्व है पर अभी नहीं है। मतलब मैं अभी कहूंगा कि अमेरिका में क्या हो रहा है, पर अमेरिका ये प्रत्यक्ष घटक है जो कभी ना कभी मैं मैंने देखा है या मैंने उसका अनुभव किया है। अब मैं यहां बैठ के प्रत्यक्ष न देखते हुए भी अमेरिका में जो कोई घटक है उसका वर्णन कर रहा हूं। ये अप्रत्यक्ष ज्ञान है, फिर भी प्रत्यक्ष के आधार पर है। युक्ति का अर्थ है संबंध अविनाभाव। किसी भी घटकों में जो अविनाभाव संबंध होता है, योजना होती है, उसको युक्ति कहा जाता है। तेन अविनाभावजम परोक्ष ज्ञानम अनुमानम इति अर्थः। इसके युक्ति के द्वारा जो अविनाभाव परोक्ष ज्ञान होता है उसको अनुमान कहा जाता है। आगे कहते हैं त्रिविधेन खलु अनेन ज्ञान समुदायेन पूर्वं परीक्ष रोगम सर्वथा सर्वमथोत्तर कालम अध्यवसानम अदोषम भवति। त्रिविधेन खलु अनेन, अनेन त्रिविधेन मतलब इस आप्तोपदेश प्रत्यक्ष और अनुमान के ज्ञान के समुदायन, इन तीनों के ज्ञान से, इनके समुदाय से पूर्वम रोगम परीक्षण, पहले रोग का परीक्षण कीजिए। रोग का परीक्षण आप्तोपदेश से कीजिए, आप्तोपदेश से ज्ञान ग्रहण कीजिए, फिर प्रत्यक्ष देखिए और अनुमान से उसका तर्क कीजिए और फिर इस सारे समुचित प्रकार से ज्ञान समुदाय से उसका परीक्षण करके फिर अथ उत्तर कालम फिर उसकी चिकित्सा कीजिए। तो क्या होता है, उस रोग के परीक्षण में, उसके रोग के ज्ञान में हमें अध्यवसानम होता है। अध्यवसान का अर्थ है निश्चय। उसी अध्यवसान मतलब रोग के निश्चय में अदोषम भवती, कोई भी दोष उत्पन्न नहीं होता, मतलब हमें रोग का यथायथ ज्ञान प्राप्त होता है। चरक सूत्रस्थान में सत्रहवें अध्याय में, अठारहवें अध्याय में कहते हैं, विकार नाम अकुशलो न जिन्नियात कदाचन। कुश, कुशल व्यक्ति कभी भी, मैंने इसका उत्तर दिया है कि युक्ति प्रमाण और अनुमान प्रमाण में क्या अंतर है। ये दो अलग प्रमाण है। युक्ति का अर्थ है अविनाभाव संबंध, किसी भी घटकों में होने वाला अविनाभाव संबंध, और ऐसे युक्ति से जो परोक्ष ज्ञान किया जाता है उसको अनुमान कहा जाता है। अनुमान करना, तर्क करना, युक्ति अपेक्षा तर्कः इति अनुमानम। अब आगे के इसके लिए, इसके डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि वो बहुत विस्तार का विषय है। अभी आ, हमें आगे जाना है और पूरा अध्याय खत्म करना है। आप पदार्थ विज्ञान का अध्ययन करके इसका ज्ञान प्राप्त कर सकते हो। अब मेरा विषय चल रहा था सूत्रस्थान के अठारहवें अध्याय में चरक कहते हैं, विकार नाम अकुशलो न जिन्यात कदाचन। विकार का नाम का परीक्षण हमें करना नहीं है। आज क्या करते हैं हम, हमारे पास रुग्ण जब आता है तो वो किसी हिस्ट्री लेकर आता है और हम बस उसी को मतलब डायबिटीज के रिपोर्ट लेके आता है। किसी एलोपैथी ने उसका डायग्नोसिस किया रखा होता है कि डायबिटीज मेलाइटस है और बस हम डायबिटीज मेलाइटस दिमाग में रख के हम उसको प्रमेह की चिकित्सा शुरू कर देते हैं। पर हम ये भूल जाते हैं कि हमारी भी रोग परीक्षण की विधि है। वो पहले है आप्तोपदेश, आप प्रत्यक्ष और अनुमान। वो जो मॉडर्न साइंस ने जो डायग्नोसिस किया है या पहले किसी व्यक्ति ने डायग्नोसिस किया है वो बाजू रख दीजिए। उस रुग्ण का आपके पद्धति से द्वारा परीक्षण कीजिए और फिर आप निदान कीजिए और उस रोग का अध्यवसान कीजिए। यही पद्धति होनी चाहिए। हम आज हम क्या करते हैं, हम मॉडर्न के डायग्नोसिस के ऊपर आयुर्वेदिक मेडिसिन देते हैं। यह आयुर्वेदिक पद्धति नहीं है। रोग का परीक्षण की पद्धति यह आयुर्वेदिक पद्धति से ही होने चाहिए और फिर उसके बाद चिकित्सा शुरू करनी चाहिए। और उसका, उसकी पद्धति है आप्तोपदेश, प्रत्यक्ष और अनुमान। ये कभी भूलना नहीं चाहिए। रोग का परीक्षण कैसे करना चाहिए? त्रिविधम ज्ञान समुदायन। इस त्रिविध जो ज्ञान समुदाय है, मतलब प्रत्यक्ष, आप्तोपदेश और अनुमान, इनके तीनों के समुदाय से रोग का सर्वथा परीक्षण, सभी प्रकार से परीक्षण कीजिए और फिर उसके बाद में उसका निश्चय होता है। मॉडर्न डायग्नोसिस के ऊपर आयुर्वेदिक दवाई देना ये AYURVEDA की पद्धति नहीं है।
आने वाला पेशेंट का डायग्नोसिस, उसका निदान हमारे निदान पंचक के अनुसार फिर से होना चाहिए। हमारी निदान करने की पद्धति अलग है, उसके द्वारा हर रुग्ण का निदान करके फिर उसकी चिकित्सा करनी चाहिए। आगे कहते हैं, नहीं ज्ञान अवयवेन कृष्णे नेये ज्ञानम उत्पद्यते। ज्ञान के अवयव से, सिर्फ आप्तोपदेश से, सिर्फ प्रत्यक्ष से, सिर्फ अनुमान से या सिर्फ व्याधि के नाम से उस व्याधि का समुचित ज्ञान नहीं होता है। हमें नामकरण करने की जरूरत नहीं है व्याधि की, नाम देना ही चाहिए हर व्याधि को, ऐसे कोई हमें जल्दबाजी नहीं करनी है। संप्राप्ति हमें बिठा सकनी चाहिए, संप्राप्ति कह, कहती आनी चाहिए कि ये संप्राप्ति है, इस प्रकार से हेतु थे, इन प्रकार के हेतु से ये दोष विकृत हो गए, इन दोषों में दोषों के ये गुण विकृत है, यहाँ स्थान संश्रय है और ये लक्षण है, इसलिए मैं इस प्रकार की चिकित्सा दे रहा हूं। ये घटक जिस व्यक्ति को वो बता सकता है वही वैद्य है। मेरे पास पेशेंट आया, उसकी शुगर बढ़ी थी तो डायबिटीज था उसको, 20 साल से डायबिटीज है, तो मैंने चंद्रप्रभा वटी शुरू कर दी। ये AYURVEda नहीं है, इस प्रकार से जाना नहीं है हमें। हमें जाना है आप्तोपदेश से उसका पूरा ज्ञान पहले करना है, मतलब ग्रंथों से या किसी गुरु मुख से पहले समुचित ग्रंथ का अध्ययन करना है, फिर उसका प्रत्यक्ष अनुभव करना है। वो कैसे करना है, पहले हेतु ढूंढिए। व्याधि का नाम देने की कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, उस रुग्ण के हेतु ढूंढिए। हेतु ढूंढने के बाद, और हेतु ग्रंथ के ढूंढने नहीं चाहिए, वो रुग्ण क्या गलती करता है, सुबह उठने के बाद दूसरे दिन सुबह उठने तक वो क्या-क्या करता है वो पहले कागज पे लिख लो। समझो वो 8 बजे उठता है तो वो अहितकर है। आगे लिख लीजिए कफ वात, कफ पित्त प्रकोपक, वात क्षयकर, गुण स्निग्ध द्रव शीत। 8 बजे उठने के बाद तुरंत पानी पीता है, लिखिए अहितकर। फिर कहता है थोड़ा सा व्यायाम करता हूं तो हितकर। ऐसे पूरी दिनचर्या उसकी लिखिए और सामने 2 कॉलम कीजिए, हितकर और अहितकर। तो जो जो अहितकर है उसमें से मिलने वाले वो हेतु है, वो बंद कर दीजिए, उनके गुण निकालिए और उन गुण के विपरीत चिकित्सा कीजिए, आपका व्याधि 7 दिन के अंदर ठीक होता है। ये मेरा भी अनुभव है और अष्टांग संग्रहकार कहते हैं, सुश्रुत Samhita कहती है, सप्ताहे न गुणालाभे क्रियामन्यम कार्य। अगर किसी भी रुग्ण में 7 दिन के अंदर कुछ भी उपशय नहीं मिला या वो ठीक नहीं हुआ तो आपकी चिकित्सा गलत है, आप फिर से परीक्षण करके चिकित्सा करें।
हम जो आजकल कई लोग ऐसे करते हैं कि रुग्ण आया तो चिकित्सा शुरू कर देते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। उस रोग का और उस रुग्ण का समुचित प्रकार से परीक्षण करके फिर आपको चिकित्सा शुरू करनी है। इसलिए यह अध्याय वर्णन किया है। आगे कहते हैं, नहीं ज्ञान अवयवेन, किसी ज्ञान के अवयव से, ज्ञान के अंश से ही, किसी एक भाग से ही कृष्णे ज्ञेये समुचित ज्ञान का ज्ञानम न उत्पद्यते, हमें ज्ञान नहीं होता। त्रिविधे तु अस्मिन् ज्ञान समुदये पूर्वम आप्तोपदेशात् ज्ञानम भवति। यह भवति शब्द वाक्य शेष करके लगाना है। इन तीनों में ज्ञान समुदाय में प्रथमता आप्तोपदेश से ज्ञान करवा लेना है। ततः प्रत्यक्ष अनुमानाभ्याम परीक्षा उपपद्यते, और उसके बाद प्रत्यक्ष अनुमान से उसका परीक्षण करना है। किम ही अनुपदिष्टम पूर्वम यत् तत् प्रत्यक्ष अनुमानाभ्याम परीक्षमाणो विद्यात, जिसका उपदेश नहीं किया है कभी, उसका प्रत्यक्ष और अनुमान से का ज्ञान क्या करेंगे आप? अगर किसी वृक्ष का हमें कुछ ज्ञान ही नहीं है, वो वृक्ष सामने देखने पर भी हमें उसका, उसके गुणधर्म पता नहीं चलते। इसके लिए चक्र, चक्रपाणि जी ने एक अच्छी टीका लिखी है। वो कहते हैं, रत्नानाम विशेषम पश्यन न अपि न अवधारयति रत्न विशेषम। जिसने रत्न परीक्षा सीखी ही नहीं है, रत्न परीक्षा कैसे करनी है उसको पता ही नहीं है, उसका आप्तोपदेश उसको उसने किया ही नहीं है, वो व्यक्ति न अवधारयति, उस रत्न हाथ में लेने पर भी उसको कुछ ज्ञान नहीं होता, वो रत्न उसके लिए सिर्फ एक मृत्तिका समान है। उसी प्रकार व्याधि का अगर हमने गुरुमुख से या ग्रंथों से पहले ज्ञान ही नहीं किया है तो हमें प्रत्यक्ष में क्या समझ में आएगा कि ये क्या व्याधि है। समझो आम्र कभी देखा ही नहीं किसी व्यक्ति ने, तो आम्र के गुण वो क्या समझेगा? कभी आम चक्के ही नहीं खाया है तो उसको आम के स्वाद कैसा पता चलेगा? मतलब पहले उसका आप्तोपदेश होना चाहिए किसी भी घटक का। पहले आप्तोपदेश होने के बाद में ही प्रत्यक्ष और अनुमान द्वारा परीक्षण कर सकते हैं। इसलिए प्रथम आप्तोपदेश है। तस्मात् द्विविधा परीक्षा ज्ञानवताम प्रत्यक्षम अनुमानम। ज्ञानवताम का अर्थ है जिसको आप्तोपदेश हुआ है उसके लिए दो ही परीक्षा है, प्रत्यक्ष और अनुमान। और जिसको आप्तोपदेश नहीं हुआ है उसको त्रिविधा व सह उपदेशेन, उसको त्रिविध परीक्षा है, आप्तोपदेश प्रथमता, फिर प्रत्यक्ष और फिर अनुमान। अब आगे सूत्र नंबर छह में कहते हैं, तत्र इदम उपदेशंति बुद्धिमंतः रोगम। अब आप्तोपदेश से क्या क्या जानना चाहिए? हमें आप्तोपदेश से हमारा अधिकरण रोग परीक्षण है, इसलिए रोग परीक्षण के लिए ये विषय चल रहा है। रोग परीक्षण से क्या समझना है, तो प्रथमतः रोग का क्या क्या ज्ञान आप्तोपदेश से करना है उसका वर्णन कर रहे हैं।
रोगम एकैकम एवं प्रकोपणम, प्रकोपण मतलब हेतु, ये हेतु है। एवं योनिम, योनि का अर्थ वातादि दोष, इसके ये दोष है। एवं उत्थानम, उत्थान का अर्थ है संप्राप्ति, ये उसकी संप्राप्ति है। एवं आत्मानम, आत्मानम मतलब स्वरूप, ये उस व्याधि का स्वरूप है। एवं अधिष्ठानम, यहाँ पे उसका अधिष्ठान है। एवं वेदनम, इस प्रकार की वेदना है। एवं संस्थानम, इस प्रकार के लक्षण है। एवं शब्द स्पर्श रूप रसगंधम, इस प्रकार के उस व्याधि के पंच इंद्रियों के विषय है। शब्द स्पर्श रूप रसगंध इस प्रकार से है। एवं उपद्रवम, ये व्याधि के इस प्रकार के उपद्रव है। एवं वृद्धि स्थान क्षयम, दोषों की वृद्धि स्थान और क्षय इस प्रकार का है। एवं उदरकम, उदर का मतलब उसका उत्तरकालीन फल क्या है, उदर का मतलब उसके लक्षण, उत्तर काल में होने वाले लक्षण क्या है। एवं नामानम, ये उसका नाम है। और एवं योगम, योग का अर्थ दोष और दुष्यों की सम्मूर्छना इस प्रकार से है। यहाँ योग शब्द से चिकित्सा कल्प नहीं लेना है, यहाँ योग शब्द से दोष और दुष्य का सम्मूर्छना किस प्रकार की है उसका अर्थ लेना है। एवं योगम विद्यात, ये सभी घटक आप्तोपदेश से करना है। हम आप्तोपदेश से रोग का ये सीखना है कि प्रकोपण क्या है, प्रकोपण मतलब हेतु, योनि क्या है, योनि मतलब दोष क्या है, उत्थान मतलब संप्राप्ति क्या है, आत्मान मतलब स्वरूप क्या है, अधिष्ठान क्या है, वेदना क्या है, संस्थान क्या है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध क्या है, उपद्रव क्या है, वृद्धि स्थान क्षय क्या है, उदर्क क्या है, नाम क्या है और योग क्या है। योग मतलब दोष दुष सम्मूर्छना। इस प्रकार से तस्मिन इयम प्रतिकारार्थ प्रवृत्ति, इसके बाद प्रतिकार मतलब चिकित्सा के लिए प्रवृत्त होना है या निवृत्ति या चिकित्सा नहीं करनी है, इसका उपदेश आप्तोपदेश से करवा लेना चाहिए। मतलब पथ्य और अपथ्य का ज्ञान भी आप्तोपदेश से ही करवा लेना चाहिए। यहाँ पे ऐसा नियम बताया है कि आप्तोपदेश ये गुरु मुख से सभी रोगों का ज्ञान करवा लेना चाहिए। फिर उसके बाद चिकित्सा काल में प्रत्यक्ष अनुमान से व्याधि का परीक्षण करना है और तभी व्याधि का अध्यवसाय होता है। अब आगे आप्तोपदेश से हमारा परीक्षण जो था वो पूरा हो गया। अब प्रत्यक्ष से क्या क्या करना है उसका वर्णन कर रहे हैं। प्रत्यक्षतः तु खलु रोग तत्व बुभुत्सु सर्व इंद्रियैः, सभी इंद्रियों से रोग तत्व का प्रत्यक्षतः परीक्षण करके ज्ञान करवा लेना चाहिए। सर्वान इंद्रियार्थान आतुरगतान, सर्वान इंद्रियार्थान आतुर शरीरगतान परीक्षेत, सभी इंद्रिय, सभी इंद्रियों से सभी इंद्रियार्थों के आतुर शरीरगत, आतुर के शरीर में जो जो उसके इंद्रियार्थ है, शब्द क्या है, रूप क्या है, स्पर्श क्या है, रस क्या है, गंध क्या है, इसका परीक्षण करना चाहिए। अन्यत्र रस ज्ञानात्, किंतु रस ज्ञान का अर्थ ज्ञान, रस ज्ञान का जो परीक्षण है वो अनुमान से करना चाहिए। एक प्रश्न यहाँ पूछा गया है कि यदि किसी विषय के लिए आप्तोपदेश किया न हो तो हम किस प्रकार से परीक्षा करें।
आप्तोपदेश के बगैर परीक्षण हो ही नहीं सकता, इसलिए प्रथमतः आप्तोपदेश ही होना चाहिए। तो ग्रंथ का अध्ययन नित्य होना चाहिए। इसीलिए ये जो अभी चल रहा है रोज एक अध्याय, ये एक प्रकार का, एक प्रकार का उपदेश ही है। ग्रंथों में जो लिखा है वो हम आपके त-, आपके यहाँ पे पहुंचा रहे हैं। ग्रंथ में हमारे मन में क्या है वो नहीं कह रहे हम, मतलब मैं या प-, अभी, अ, तिवारी सर जो कह रहे हैं वो हमारे मन में क्या है वो नहीं कह रहे हैं, ग्रंथ में क्या है उसका आप तक ये पहुंचा रहे हैं। अभी हम सबकी ये जिम्मेदारी है कि हम अपने अपने जगह पे ग्रंथ का अध्ययन बढ़ाएंगे या किसी ऐसे किसी व्यक्ति के पास जाएंगे जो इस ग्रंथ में छुपे हुए अभिप्रेतार्थों को हमें समझाएगा। इसलिए प्रथमतः आप्तोपदेश ही मार्ग होना चाहिए, बिना आप्तोपदेश के प्रत्यक्ष का परीक्षण नहीं हो सकता। इसलिए आप्तोपदेश, आप तो अगर आप तो नहीं मिल रहे तो ग्रंथ ही हमारे लिए आप्त है। आज ग्रंथ ही हमारे लिए आप्त है, इसलिए नित्य Samhita का अध्ययन ये अनिवार्य है, उसके बगैर चिकित्सा करना ये गलत है। आगे कहते हैं, अब हम प्रत्यक्ष की तरफ आते हैं। सभी हमारे मतलब वैद्य अपने इंद्रियों से रुग्ण के शरीर पर जो जो शब्द स्पर्श रूप रस गंध है उसका परीक्षण करेगा प्रत्यक्ष से। सिर्फ रस ज्ञान का परीक्षण वो अनुमान से करेगा, क्योंकि रुग्ण के शरीर का जो रस है उसका ज्ञान वैद्य प्रत्यक्ष अपने रसन इंद्रिय से नहीं कर सकता। अब क्या क्या करना है वो बता रहे हैं। आंत्रकूजन, संधिस्फुटन, अंगुली पर्वणाम, स्वर विशेषाश्च। आंत्रकूजन पेट में होने वाले कई होने वाले आवाज, संधि का स्फुटन, अंगुली पर्व का स्फुटन, स्वर विशेष उस व्यक्ति का स्वर क्या है, और ये च अन्यपि शरीर उपगतः शब्दः, ऐसे भी अन्य शरीर उपगता शब्द जो है, मतलब जिसको आज हम ऑस्कल्टेशन करते हैं या चेस्ट, चेस्ट, अ, चेक करते हैं, सभी ये शब्द में आते हैं। ये सभी, सभी जो स्पर-, शब्द है उसका श्रव-, उसका श्रोत्र से वैद्य ने परीक्षण करना है। वर्ण संस्थान प्रमाण छाया, वर्ण, रुग्ण का वर्ण क्या है, उसका संस्थान क्या है, उसका प्रमाण क्या है, मतलब श-, उसकी आकृति क्या है, उसके लक्षण क्या है, त्वचा के ऊपर लक्षण क्या है, किसी अवयव पे लक्षण क्या है, आंख केस, आंख बाल, नाक, जो जो बाह्य अवयव है उसके लक्षण क्या है, छाया कैसी है उसकी, शरीर प्रकृति विकार और शरीर में दिखाई देने वाली प्रकृति और विकृति के लक्षण, ये चक्षु वैशेषिकानी, ये चक्षु वैशे, चक्षु के प-, अनुषंग से होने वाले विषय है। इसलिए यानी च अन्यानि अनुक्तानि, ऐसे भी जो कोई अनुक्त चक्षु वैषयिक भाव है उसका चक्षुषा परीक्षण मतलब मल परीक्षण, मूत्र परीक्षण, ये सभी चक्षु से करना चाहिए।
रसम तु खलु आतुर शरीरगत इंद्रिय वैषयिकम अपि अनुयायद अवगच्छ अनुमानात अवगच्छेद। शरीर का, आतुर के, रुग्ण के शरीर का जो रस है उसका इंद्रिय वैषयिक होने पर भी उसका अनुमान से निश्चय करें। नहीं अस्य प्रत्यक्षेण ग्रहणम उपपद्यते। आतुर के शरीरगत रस का ज्ञान ये रुग्ण, ये वैद्य ने कभी प्रत्यक्षतः नहीं करना चाहिए। तस्मात् आतुर परिप्रश्नेन एवं आतुर मुख रसम विद्यात। उसको प्रश्न पूछ के आप पूछ सकते हो कि आपके मुख का रस क्या है। युका अपसर्पणेन तु अस्य शरीर वैरस्यम। युका अगर शरीर से, युका लिखा या कोई भी कीटक शरीर का शरीर छोड़ रहा है तो शरीर का वैरस्य हो रहा है, ये आप समझ सकते हो, ये अनुमान है। <clears throat> मक्षी का उपसर्पणेन शरीर बार बार शरीर पर मक्खी बैठ रही है तो शरीर माधुर्य बढ़ रहा है, ये अनुमान से क्या बता, बता सकते हैं। लोहित पित्त संदेह, ये रक्त पित्त है या शुद्ध रक्त है, इसका संदेह होगा तो किम धारी लोहितम लोहित पित्तम वा, ये धारी लोहित है मतलब शुद्ध रक्त है या लोहित पित्त रक्त पित्त है, ये समझने के लिए शुभ काक भक्षणात्, कुत्ते को या का, या काक मतलब कौवे को वो खाने के लिए दीजिए। अगर धारी लोहितम भक्षणात्, अगर उसने वो रक्त खा लिया या रक्त युक्त पदार्थ खा लिया तो वो धारी लोहित शुद्ध रक्त है। और लोहित पित्तम इति अभक्षणात्, और उसने नहीं खाया तो वो रक्त पित्त है, क्योंकि रक्त पित्त तिक्त रस का होता है और तिक्त रस से होने से कुत्ता या कौवा वो खाता नहीं है। इति अनुमातव्यम, ये अनुमान से करना चाहिए। एवं अन्यानपि आतुर शरीरगतान रसान अनुमिमित, इसी प्रकार से अन्य भी कोई आतुर शरीरगत रस है, मूत्र का रस, शुक्र का रस, मुख का रस, आ, किसी शरीर अंतर्गत स्राव का रस, ये अनुमान से करना चाहिए। गंधास्तु खलु सर्व शरीरगतान आतुरस्य प्रकृति वैकारिकान घ्राणेन परीक्षेत। गंध का सभी शरीर में से जो अलग अलग गंध है, शरीर का गंध, स्वेद का गंध, मूत्र का गंध, मुख गंध, ये सभी जो गंध है वो घ्राण से परीक्षण करना चाहिए या पूछ सकते हो प्रश्न से। स्पर्शम च पाणिना प्रकृति विकृति युक्तम, और अपने हाथ से स्पर्श परीक्षण वैद्य कर सकता है। इसके बाद इसके लिए प्रत्यक्षतः अनुमानतः उपदेशतः परीक्षणम उक्तम। इसलिए इंद्रियों का परीक्षण यह प्रायः प्रत्यक्ष से, कुछ प्रश्न परीक्षा से, कुछ अनुमान से और कुछ आप्तोपदेश से करना चाहिए। अब यहाँ पे मैं एक आपको अध्ययन के लिए एक विषय देता हूं। ये इंद्रियों के जो प्रत्यक्ष के परिणाम परीक्षण है वो आप इंद्रिय स्थान में जो प्रथम पांच अध्याय है, मतलब पहला वर्ण स्वरीय है, दूसरा पन्न रूपी जो अध्याय है, उसमें स्पर्श का गंध का, वर्ण का, स्पर्श का, रस का, सभी इंद्रियों, सभी इंद्रियों के अरिष्टों का वर्णन किया गया है। उसमें प्राकृत परीक्षण भी है और विकृत परीक्षण भी है। ये आप पढ़िए। तीसरा अध्याय जो है वो तो स्पर्श परीक्षण के लिए अत्यंत महत्व का है, इंद्रिय स्थान का। इसलिए इंद्रिय स्थान के प्रथम जो तीन चार अध्याय जो है वो इंद्रिय परीक्षण के लिए है। उनका डिटेल में अध्ययन आप कीजिए। अगर ये लॉकडाउन और बढ़ता रहा या अगर आगे समय मिला तो मैं इंद्रिय स्थान जरूर लेना चाहूंगा। ये मेरा बहुत फेवरेट विषय है, तो इसलिए ये करना चाहिए। एक सवाल आया है, सर आपके पास तो चरक, सुश्रुत, वाग्भट इत्यादि इतनी Samhita है, तो हम किसी Samhita को पढ़ के प्रत्यक्ष करें? सभी Samhita को पढ़ना है। मैंने कल के व्याख्यान भी ये कहा है कि आप किसी एकांतिक एकांतिक मत रहिए कि मैं सिर्फ चरक पढ़ूंगा, मैं सिर्फ सुश्रुत पढ़ूंगा, मैं सिर्फ वाग्भट पढ़ूंगा। मुझे जिस ग्रंथ से जो भाग मिल रहा है वो तीनों से लेके, या काश्यप है, या संग, आगे के संग्रह ग्रंथ है, या योग रत्नाकर है, या भाव प्रकाश है। भाव प्रकाश में तो कितने सारे घटक महत्व के हैं। वो कहते हैं कि कदली और ककड़ी ये भोजन के बगैर खाना नहीं चाहिए, ये भाव प्रकाश ने लिखा है। क्या हम फॉलो करते हैं इसको? तो मेरा ये आप सभी से नम्र विनंती है कि नैकांतिकम व्रजेत, कभी एकांतिक मत होइए, सभी ग्रंथों का बार बार अध्ययन कीजिए। ये सभी ग्रंथ अपने अपने जगह श्रेष्ठ है। क्रम आपको जो अच्छा लगे आप कर सकते हो, या विषय के अनुसार आप अध्ययन कर सकते हो। अब आगे आगे का जो अनुमान प्रमाण का है वो अत्यंत महत्व का है। हम एक एक भाव देखते हुए आगे जाएंगे। मेरी पीएचडी विमान स्थान पे है, तो ये आ, इस अध्याय का परीक्षा जब मैंने अध्ययन कर रहा था तो मुझे बहुत आनंद मिला था, क्योंकि टीकाकारों ने इतनी सुंदर टीकाएं लिखी है इसके ऊपर, चारों टीकाकारों ने। तो मैं एक एक मुझे टीकाकारों के चारों टीकाकारों से जो जो मिला है तो मैं वो आ, आपके लिए आपके सामने रखता हूं। इमे तु खलु अन्ये अपि एवं एव भूयो अनुमाननीया भवन्ति भावा। अब अनुमाननीय भाव कौन से कौन से वो बता रहे हैं। अग्निम जरण शक्त्या परीक्षे, अग्नि का परीक्षण ये भूख लगने के ऊपर डिपेंड नहीं है, कितनी भूख लगी है इसके ऊपर से अग्नि का परीक्षण नहीं करना चाहिए। अग्नि का परीक्षण ये जरण शक्ति के ऊपर है। जरण शक्ति का अर्थ है भुक्त जीर्ण करी शक्ति, जो अन्न खाया हुआ है वो किस पद्धति से वो पचा रहा है। और दूसरा नाम है परिपाक शक्ति, उसकी पचन की क्षमता कितनी है, कितने देर में पचाता है, कितने अच्छे से पचाता है, इसके ऊपर आप उसका अग्नि का परीक्षण कीजिए। इसके लिए एक छोटा सा और अनुमान है कि मल परीक्षण से आपको उसका अग्नि समझ में आता है। मल परीक्षण करने से आपको उसका अग्नि किस प्रकार से पचन कर रहा है। अगर मल परीक्षण में अपाचित अन्न मिल रहा है तो उसका अग्नि मंद है, ये आप समझ सकते हो। आगे बलम व्यायाम शक्ति परीक्षित, व्यायाम का जो शक्ति है वो बल परीक्षण से करनी चाहिए। व्यायाम शक्ति का अर्थ है परिश्रम शक्ति, मतलब वो कितना परिश्रम कर सकता है, कितना कष्ट कर सकता है, उसके ऊपर उसके बल का परीक्षण करना है। तीसरा है श्रोत्रादीनी शब्दादि अर्थ ग्रहणेन, शब्दादि जो पांच विषय है उनके ग्रहण से इंद्रियों का परीक्षण करना चाहिए। वो शब्द ग्रहण कैसे करता है, स्पर्श ग्रहण कैसे करता है, रस ग्रहण कैसे करता है, इसके अनुमान से आप उनके इंद्रियों के कार्यों का अनुमान कर सकते हो। मनो अर्थ अव्यभिचारणेन, अव्यभिचार का अर्थ है यथायथ ग्रहण। आप मन के जो विषय है, चिंत्यम विचारे मुह्यम ध्येयम संकल्पमेव च, ये जो मन के विषय है इनका अनुमान वो यथायथ किस प्रकार से होता है इसके आप, आप अनुसार कर सकते हो। मतलब क्या होता है, इंद्रिय एक जगह एक समय में एक ही विषय से लिप्त होता है और मन एक समय में एक ही इंद्रिय से ग्रहण होता है। मतलब मन एक समय में एक ही इंद्रियों का विषय ग्रहण, एक तो एक समय में वो रस ग्रहण करेगा, फिर दूसरे क्षण में वो शब्द ग्रहण करेगा, फिर तीसरे क्षण में वो स्पर्श ग्रहण करेगा। एक समय में पांचों इंद्रियों का ज्ञान उसको नहीं होता है। इसलिए मनो का जो अर्थ है वो अव्यभिचार, मतलब यथायथ ज्ञान के ऊपर होता है। आगे है विज्ञानम व्यवसायन, व्यवसाय का अर्थ है प्रवृत्ति और विज्ञान का अर्थ है निश्चय, किसी शास्त्र। तो शास्त्र में प्रवृत्ति उसकी है, उसके अनुसार उसका निश्चय होता है। व्यवसाय का और एक अर्थ है, व्यवसाय का अर्थ है अव, अवधारण, मतलब अवधारण मतलब वो ग्रहण करना। तो उसके ग्रहण शक्ति के अनुसार उसका विज्ञान कैसा है इसका अनुमान हम कर सकते हैं। आगे है रजः संगेन, संग का अर्थ है आसक्ति, आसक्ति से उसका रज दोष का हम अनुमान कर सकते हैं। आगे है मोहम अविज्ञानेन, मोह ये तमजन्य है और अविज्ञान से मोह का हम ज्ञान कर सकते हैं। मोह की व्याख्या है अष्टांग हृदय के सूत्र स्थान के प्रथम अध्याय के प्रथम सूत्र में। उसकी व्याख्या है मोहम इति कार्य अकार्य अशक्ति, क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इसको मोह कहते हैं। तो अविज्ञान से मतलब किसी घटक का ज्ञान नहीं हो रहा है, उससे उसके मोह का परीक्षण कर सकते हैं। ये कुछ विषय के थोड़े से बाहर के प्रश्न आ रहे हैं, मैं वो उसका उत्तर बाद में दूंगा, अभी नहीं दूंगा।
आगे है, नहीं तो ये विषय आधा रह जाएगा। आगे है क्रोधम अभिद्रोहेण। अभिद्रोह का अर्थ है द्वेष, दूसरों को पीड़ा देने की प्रवृत्ति, उससे उसका क्रोध का परीक्षण कर, अनुमान कर सकते हैं। शोकम दैन्य न, दैन्य मतलब रोदनादि प्रवृत्ति, वो कितना रो रहा है, कितना उसको तकलीफ हो रही है, इसके अनुसार उसके शोक का अनुमान कर सकते हैं। हर्षम आमोदेन, आमोद का अर्थ है नृत्य गीत वादित्रादि उत्सव करणम, जोर जोर से नाचना, गाना, ताल बजा, ताली बजाना, थाली बजाना, इस, इसको आमोद कहते हैं। नृत्य करना, ये उत्सव करना, इसको आमोद कहते हैं। उससे हर्ष का, उसको किस प्रकार का हर्ष हुआ है उसका अनुमान हम कर सकते हैं। आगे है प्रीतिम तोषेण, तोष का अर्थ है वो मुख नयन प्रसन्न होना। अब हर्ष और प्रीति में थोड़ा सा डिफरेंट है। प्रीति ये उसकी आ, प्रीति ये क्या है, तोष मात्र है, और हर्ष ये उद्रेक है। मैं फिर से कहता हूं, प्रीति ये संतोष मात्र है और हर्ष ये प्रीति का उद्रेक है, उसका उत्सव करना। आगे है भयम विषादेन, विषादो सर्व रोगानाम वर्धनानाम, ऐसा अग्र में बताया है। तो विषाद मतलब मुख मालिन्य लक्षण रूपी, उसका मुख मलिन है, उसको अवसाद है, व्याधि बड़ा है, चेहरे पे दैन्य है, उसके अनुसार हम उसके भय का अनुमान कर सकते हैं। आगे है धैर्यम अविषादेन, उसके उल्टा कितना भी स, कोई भी संकट का काल आए, कितना भी बुरा काल आए, तो उसके उसमें मनोदैन्य उत्पन्न नहीं हो रहा है, वो डटा रहा है, धीरता से उसको फेस कर रहा है, तो उसके अविषाद से हम उसके धैर्य का अनुमान कर सकते हैं। आगे है वीर्यम उत्थानेन, उत्थान का अर्थ है कार्य करने में शुरुआत करना, इसके अनुसार हम उसकी शक्ति का, उसका पराक्रम का अनुमान कर सकते हैं। आगे है अवस्थानम अविभ्रमेण, अविभ्रम का अर्थ यहां वहां घूमना, और अवस्थान मतलब एक देश में रहना। जिसको भ्रम हुआ है वो एक जगह कभी रुकता नहीं है। जहां पे जिसको भ्रम हुआ है वो कभी एक जगह पे रुकता नहीं है। और जिस मतलब उसका उल्टा, जिसको अविभ्रम है मतलब जो स्थिर है, स्थिर बुद्धित्व है, वो एक जगह पे स्थिर रहता है। ये अवस्थानम अविभ्रमेण। आगे है श्रद्धाम अभिप्रायण। अभिप्राय का अर्थ है इच्छा। अगर मुझे भोजन करने की इच्छा है तो मेरी भोजन में श्रद्धा है, मुझे वो चाहिए, तो अभिप्राय से श्रद्धा का अनुमान कर सकते हो। मेधाम ग्रहणेन, यहाँ पे ग्रहण पद से ग्रंथादि का ग्रहण अभिप्रेत है, तो ग्रंथादि ग्रहण किस किस प्रकार से करता है इसके अनुसार उसकी मेधा का अनुमान कर सकते हैं। संज्ञाम नाम ग्रहणेन, नाम ग्रहण से संज्ञा का हम परीक्षण कर सकते हैं। बचपन में मेरी माँ ऐसा खेल हमारे साथ, हमें, हम बच्चों को, हमारे सभी भाई बहन जो हमारे घर पे हैं उन सबको एक खेल ऐसा करती थी, सभी कजिन्स को इकट्ठा करके कि एक दस पंद्रह वस्तुएं ऐसे सामने रखने की, फिर उसका, उसको देखने के लिए बोल देती पांच मिनट के लिए, उसके नाम याद करने के लिए बोल देती, और फिर वो ढक के फिर आप कागज पे लिखो कि आप उस दस पंद्रह वस्तुओं में से आपको कितने वस्तुएं याद आ रही है। इसको कहते हैं नाम ग्रहण से संज्ञा का परीक्षण करना। आगे है स्मृतिम स्मरणेन, स्मरण से स्मृति का परीक्षण होता है। स्मृति का अर्थ है संस्कार, स्मृतिजनक संस्कार। आपके मन में अगर आपने आम देखा तो फिर आम का संस्कार आपके स्मृति में बैठा रहता है, तो इस संस्कार से स्मृति का परीक्षण कर सकते हैं। रियम अपत्रपणेन, रियम मतलब लज्जा और अपत्रपण इसका अर्थ है लज्जा कारक बातें करना, जिससे किसी मतलब रुग्ण के सामने किसी लज्जा कारक, आपको अगर रुग्ण की री का परीक्षण करना है, लज्जा का परीक्षण करना है, तो उसके सामने उसको लज्जा आए इस प्रकार से कुछ बोलिए, तो उसको अगर वो उसको लज्जा आई तो उसको लज्जा का परीक्षण कर सकते हो, और लज्जा ना आई तो उसका भी परीक्षण कर सकते हो। तो इसको अपत्रपणेन। अब देखिए ये सभी रुग्ण के ऊपर देखना है, ये सामान्य व्यक्ति के ऊपर देखना नहीं है। अधिकरण रोग परीक्षण का है, ये मत भूलिए। ये सभी जो अनुमान के भाव है ये रोग परीक्षण के लिए है। सामान्य व्यक्ति के लिए हम अतिदेश से कर सकते हैं, पर अधिकरण रोग परीक्षण का है। शीलम अनुशीलनेन, उस रुग्ण का शील मतलब स्वभाव क्या है वो उसके बर्ताव से, अनुशीलन से हमें पता चलता है। आगे है द्वेषम प्रतिषेधेन, इसका यहाँ द्वेष प्रतिषेध अर्थ है, तो यहाँ पे प्रतिषेध का अर्थ उसको क्या नहीं चाहिए, उसको इच्छा किसकी नहीं है, उसको वो दूर कर रहा है, उससे उसके द्वेष का, उसके मन में किस चीज के प्रति तिरस्कार है, उसका हम परीक्षण कर सकते हैं। आगे है उपधिम अनुबंधेन, उपधि का अर्थ है छद्म, छल, और अनुबंध का अर्थ है उसके उत्तरकालीन फल। उत्तरकालीन फल से हम छल का अनुमान कर सकते हैं। धृतिम अलौल्येन, वो लौल्य, लौल्यता उसको है या नहीं, इसके अनुमान से, उसके ऊपर से धृति का, धारणा शक्ति का हम अनुमान कर सकते हैं। वश्यताम विधेयतया, विधेयतया मतलब वो आपकी बातें कितनी सुनता है, आपने उसको कहा कि दही मत खाइए तो वो सुन रहा है या नहीं, इसके ऊपर से वो आपको वश है या नहीं, इसका अनुमान कर सकते हो। वयो भक्ति सात्म्य व्याधि समुत्थानानि काल देश उपद उपशय वेदना विशेषण। अब इसका अन्वय ऐसा है, वय का परीक्षण काल के ऊपर से करना है, भक्ति का परीक्षण देश के ऊपर से करना है। मतलब कोकण का अगर व्यक्ति है तो उसको पेया अच्छी लगती है, पंजाब का व्यक्ति है तो उसको गेहूं बहुत अच्छा लगता है। अगर केरल का व्यक्ति है तो उसको राइस बहुत अच्छा लगता है। तो जिस देश में वो रहता है उस उसके अनुसार उसकी भक्ति होती है। तो भक्ति का परीक्षण देश के अनुसार कीजिए। सात्म्य का परीक्षण उपशय से कीजिए। उपशय मतलब सुखानुबंध, उसको सुख हो रहा है, हितकर उत्पन्न हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसके ऊपर से सात्म्य असात्म्य का परीक्षण कीजिए। और वेदना विशेष से व्याधि के समुत्थान का परीक्षण कीजिए। वेदना कैसी है, इसके ऊपर से उसके व्याधि के समुत्थान क्या है, इसका परीक्षण कीजिए। गूढ़लिंगम व्याधिम उपशय अनुपशय उपशयाभ्याम, चिकित्सा से उसको सुख उत्पन्न होता है या दुख उत्पन्न होता है, इसके अनुसार गूढ़ लिंगों का परीक्षण कीजिए। दोष प्रमाण विशेषम अपचार विशेषेण, अपचार मतलब हेतु, हेतु का विशेष के ऊपर से दोष का प्रमाण क्या है, इसका विशेष का अनुमान कीजिए। आयुषा क्षयम अरिष्ट ही, अरिष्ट लक्षणों के अनु, अनुमान, अरिष्ट लक्षण के परीक्षण से आयु का क्षय का अनुमान कीजिए। उपस्थित श्रेयस्त्वम कल्याण अभिनिवेशेन, कल्याण अभिनिवेश का अर्थ है कल्याण मतलब श्रेयस्कर मार्ग, श्रेयस्कर मार्ग के अनुष्ठान से उसका श्रेयस्त्व मतलब उसका गति क्या है, उसका आप अनुमान कर सकते हो। अमलम सत्वम अविकारेण, अमल मतलब शुद्ध, जिसमें रजतम नहीं है, ऐसा शुद्ध सत्व का परीक्षण कैसे करना है? अविकारेण, उसकी विकृति नहीं है, तो मन मानसिक विकृति नहीं है, तो अमल सत्व का परीक्षण कर सकते हैं। ग्रहण्यास्तु मृदुदारुणत्वम स्वप्न दर्शनम अभिप्रायम द्विष्ट इष्ट सुख दुखानि च आतुर परिप्रश्नेन एव विद्यात। और अनुमान के साथ आप प्रश्न परीक्षा से ग्रहणी का मृदुदारुणत्व, स्वप्न दर्शन, अभिप्राय मतलब उसको क्या चाहिए, द्विष्ट मतलब उसको किस पर, किस घटकों के ऊपर द्वेष है, उसको क्या नहीं चाहिए, और इष्ट मतलब उसको क्या चाहिए, इस सभी का परीक्षण आप प्रश्न परीक्षा के साथ कर सकते हो। अब आगे तीनों परीक्षणों का, तीनों परीक्षाओं का वर्णन किया। अब आगे कहते हैं भवंती चात्र, इसके लिए कहा है आप्ततः च उपदेशेन प्रत्यक्ष करणेन च अनुमानेन च व्याधीन सम्यक विद्यात् विचक्षणः। आप्तत आप्ततः उपदेशेन मतलब ग्रंथों के अध्ययन से या किसी गुरुमुख के अध्ययन से, फिर प्रत्यक्ष करणेन, फिर जो अध्ययन किया है उसका प्रत्यक्ष अनुभव करने से और अनुमान से व्याधि का सम्यक परीक्षण करना चाहिए। जो ऐसा करता है उसको विचक्षण कहते हैं। सर्वथा सर्वमालोच्य यथा संभवम अर्थविद। यथा संभव मतलब जिस जहां पे जिस परीक्षण का उपयोग है उसका करना चाहिए। जहां पे आप्तोपदेश करना है, रोग का ज्ञान करना है, तो वहां आप्तोपदेश से ज्ञान ग्रहण कीजिए। जहां प्रत्यक्ष से करना है इंद्रियों के द्वारा, वहां प्रत्यक्ष से कीजिए। जहां अनुमान से करना है वहां आप अनुमान से कीजिए। इसको कहते हैं यथासंभव। जहां जिसकी आवश्यकता है उसके अनुसार सर्वथा सर्वमालोच्य सभी प्रकार से व्याधियों का परीक्षण कीजिए। ऐसा जो करता है उसको अर्थविद कहा जाता है।
अथ अध्यवसे तत्वे च कार्य तदनंतरम। इसके लिए प्रथमतः व्याधियों का निश्चय कीजिए। व्याधि का निश्चय करना है मतलब ये नामकरण नहीं करना है। ये ग्रहणी है, ये अर्श है, ये उदर है, इसका निश्चय करना, इसको व्याधि का निश्चय करना नहीं कहते हैं। ये हेतु है, ये उसके समुत्थान है, ये उसका दोष है, ये उसके रूप है, ये वृद्धि स्थान क्षय है, ये उसका स्वरूप है, ये उसका साध्य साध्यत्व है, ये उसका मार्ग है, ये दोष दोष सम्मूर्छना है, ये उसका स्थान संश्रय है। फिर इंद्रियों के द्वारा परीक्षण कीजिए, फिर अनुमान के द्वारा परीक्षण कीजिए, इसको कहते हैं रोग परीक्षण। और उसका अध्यवसाय कीजिए, निश्चय कीजिए और उसके बाद में कार्य कीजिए। कार्य मतलब चिकित्सा, चिकित्सा कीजिए। कार्य तत्व विशेषज्ञ, जिसको कार्य मतलब चिकित्सा का ज्ञान है और तत्व मतलब त्रिविध रोग परीक्षण का ज्ञान है, वो प्रतिपत्तौ न मुह्यति। प्रतिपत्ति का अर्थ है कर्तव्य। वो कभी भी चिकित्सा कर्तव्य में मोहग्रस्त नहीं होता है। दो चीजों का ज्ञान होना चाहिए। एक तो रोग परीक्षण का ज्ञान होना चाहिए। मैं फिर से बार बार कह रहा हूं, रोग परीक्षण का अर्थ उसका नाम नहीं, मॉडर्न टूल से उसका जो नामकरण करके आया है उसको रोग परीक्षण नहीं कहते हैं। बीएसएल ब्लड शुगर लेवल बढ़ी है तो डायबिटीज है, ये रोग परीक्षण नहीं है। रोग परीक्षण का अर्थ है आप्तोपदेश से रोग का पूरा ज्ञान हो चुका है, ये हेतु है, ये दोष है, ये अधिष्ठान है, ये उसका सम, उसके लक्षण है, ये वृद्धि स्थान क्षय है, ये उसके दोष दुष्य है, यहाँ पे स्थान संश्रय हुआ है, ये उसके उत्पत्ति है, ये संप्राप्ति है, इसको कहते हैं उसका रोग का परीक्षण। फिर इंद्रियों के द्वारा परीक्षण कीजिए, फिर अनुमान के द्वारा उसके और आतुर परिप्रश्न से परिप्रश्न पूछ के फिर निश्चय कीजिए, और उसके साथ चिकित्सा का भी ज्ञान होना चाहिए। फिर इस प्रकार से ज्ञान होगा रोग का। फिर हेतु विपरीत चिकित्सा कैसे करनी है, व्याधि विपरीत चिकित्सा कैसे करनी है, दैव व्यपाश्रय चिकित्सा कैसे करनी है या सत्वावजय करनी है, इसका पूरा ज्ञान होना, ऐसा जिसका पूरा समुचित ज्ञान होता है वो प्रतिपत्ति में मतलब कर्तव्य में कभी भी मोहग्रस्त नहीं होता है। अमूढ़ः फलम आपनोति यद अमोह निमित्तजम। जो अमूढ़ है, मूढ़ मतलब मूर्ख और अमूढ़ मतलब ज्ञानी, जो इस प्रकार के ज्ञान में पारंगत है, जिसको पूरा ज्ञान है, वो मोह से प्राप्त होने वाले फल को प्राप्त नहीं करता, मतलब उसको अच्छा फल प्राप्त होता है। ज्ञान बुद्धि प्रदीपेन यो ना विशति तत्वविद आतुरस्य अंतरात्मानम न स रोगाश्चिकित्ससि। ज्ञान रूपी बुद्धि से, इस ज्ञान रूपी बुद्धि से जिससे शास्त्र ज्ञान से जिसकी बुद्धि प्रदीप्त हो चुकी है, ऐसा ज्ञान बुद्धि रूपी प्रदीप से जो तत्वविद व्यक्ति रुग्ण के शरीर के, रुग्ण के अंतरात्मानम, यहाँ रुग्ण के अंदर प्रवेश करना मतलब उसके अंदर जाना ऐसा अर्थ नहीं है, रुग्ण का समुचित प्रकार से ज्ञान करवाता है, ऐसा जो करता है वही चिकित्सा कर सकता है। जो व्यक्ति ज्ञान बुद्धि प्रदीप से रहित है और जो रुग्ण का समुचित ज्ञान नहीं करता है, उसने कितने भी द्रव्य वहां पे योजना की, फिर भी उसकी चिकित्सा सफल नहीं हो सकती। तत्र श्लोकौ सर्वरोगा विशेषाणाम त्रिविधम ज्ञान संग्रहम यथा च उपदिशन्ति आप्तः प्रत्यक्षम गृह्यते यथा ये यथा च अनुमानेन ज्ञेया तांश्चापि उदारदिः। सर्वरोग विशेष त्रिविधम ज्ञान संग्रहम, त्रिविध ज्ञान संग्रह मतलब आप्तोपदेश, प्रत्यक्ष और अनुमान, इस त्रिविध ज्ञान संग्रह से जो सर्व रोगों का निश्चय करता है, प्रथमतः आप्त से जिसको उपदेश दिया गया है, फिर उन्होंने उस आप्तोपदेश के द्वारा प्रत्यक्षतः ज्ञान ग्रहण किया, फिर यथा फिर उसका अनुमान किया और अनुमान से युक्ति द्वारा तर्क करके उसका निश्चय किया। ऐसे जो मुनि थे, आत्रेय थे, उदारदी ही मुनि ही, मतलब आत्रेय की भी जो अध्ययन की पद्धति थी, आत्रेय जी भी जो जिस प्रकार से सीखे थे इसी प्रकार से सीखे थे। पहले उनको आप्तोपदेश हुआ था, फिर उन्होंने प्रत्यक्ष से उसका निश्चय किया, फिर उसका अनुमान करके चिकित्सा की, और फिर ऐसा जिन्होंने ये खुद खुद ज्ञान बुद्धि प्रदीप जिनका हो चुका था, ऐसे जो आत्रेय थे, उन्होंने जिस प्रकार से उन्होंने सीखा था उसी प्रकार से ये भावों का त्रिवो त्रिरोगे विज्ञाने विमाने उक्तवान, इस त्रिविध विशेष विज्ञान में उन्होंने उसका वर्णन किया। इसका अर्थ क्या है? उनको सपने में कुछ आया और या फिर उनके गुरु ने उसके सिर पे हाथ रखा और यह अध्याय लिखा गया है, इस प्रकार से नहीं हुआ है। उन्होंने पहले आप्तोपदेश से ज्ञान ग्रहण किया, फिर प्रत्यक्ष अनुमान से उसका निश्चय किया, फिर यह अध्याय लिख रहे हैं। ये जो भाव उन्होंने लिखे हैं ये खुद उन्होंने परीक्षण किए हैं रुग्ण के ऊपर, और इस अध्याय का अधिकरण रुग्ण परीक्षण है। ये कभी भूलना नहीं चाहिए। ये अत्यंत महत्व का अध्याय, पर छोटा अध्याय है, यहाँ पे पूरा हुआ। इति अग्निवेश कृत तंत्रे चरक प्रतिसंस्कृते विमान स्थाने त्रिविध रोग विशेष विज्ञानीयम विमानम नाम चतुर्थो अध्यायः। इस प्रकार से चौथा अध्याय यहाँ पे पूरा हुआ। प्रत्यक्ष अनुमान उपदेश और सॉरी अनुमान, प्रत्यक्ष अनुमान और प्रत्यक्ष अनुमान और आप्तोपदेश, इन सबका इन सबका रोग परीक्षण में क्या आ, उसका भाव है, उसका वर्णन इसमें किया है। अब अगला जो अध्याय है स्रोतो विमान अध्याय, ये पहले हो चुका है, प्रथम दिन में ही उसका लेक्चर दिया गया है। अब कल सुबह ग्यारह बजे छठा अध्याय जो विमान स्थान का सिक्स्थ चैप्टर है रोगानिक विमानम, उसका अध्ययन हम कीजिए करेंगे। एक सवाल आया है, अब ये विषय से निगडित नहीं है, what is the ख वैगुण्य एंड स्थान संश्रय। स्थान संश्रय मतलब ख वैगुण्य जहां हुआ है वहां पे दोषों ने जाके रुकना, उसको स्थान संश्रय कहते हैं। और ख वैगुण्य मतलब स्रोतो वैगुण्य, मतलब जहां पे स्रोतस अपने जो प्राकृत गुण थे उनसे अतिरिक्त या हीन गुण से युक्त हुए हैं, उसको ख वैगुण्य कहते हैं। और ऐसे ख वैगुण्य में जब दोष जाके बैठे हैं वहां पे स्थान संश्रय कहा जाता है। एक सवाल पूछा गया था पंकज गोयल जी ने कि what is the difference between effects of अग्निदीपन and पाचन द्रव्य। अग्निदीपन से, अग्निदीपन द्रव्य से सिर्फ अग्नि का दीपन होता है, आम का पचन नहीं होता। वहां पे युगंधर जी ने उसका रेफरेंस दिया था कि उसका रेफरेंस शारंगधर Samhita में मध्यम खंड में, पूर्व खंड के चौथे अध्याय में है, दीपन पाचनी नाम का अध्याय है। और पाचन द्रव्यों से सिर्फ आम का और दोषों का पाचन होता है, अग्निदीपन नहीं होता है। तो इस, इस प्रकार से यहाँ पे हमारा ये जो अध्याय है ये हम पूरा करते हैं और क-, कल सुबह ग्यारह बजे विमान स्थान अध्याय छह फिर हम अध्ययन के लिए लेंगे। धन्यवाद।